क्या काम बनते बनते रह जाते हैं? क्या डरावने सपने रोज आते हैं? क्या उपचार से बीमारी जाती नहीं? क्या चौबीसों घंटे रहता है आर्थिक संकट? क्या किसी अदृश्य शक्ति का होता है एहसास? टोने-टोटके का तोड़ क्या है? देखें सिर्फ और सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा, मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य मयंक शर्मा जी। मयंक जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद कविता जी, Dharm Gyan के सभी दर्शकों को सादर नमस्कार।
एक बार फिर हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं कि टोने-टोटके और काले जादू से होने वाला जो नकारात्मक प्रभाव होता है उससे आप कैसे मुक्ति पाए पा सकते हैं। आपने देखा होगा कि अमूमन लोगों के जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं जिसका उनको पता ही नहीं चल पाता। आपको रात को डर लगता है, नींद नहीं आती, बीमारी नहीं जा रही है, डॉक्टर को तो दिखा रहे हैं लेकिन समझ नहीं आ रहा कि आपको हो क्या रखा है। इसी के साथ साथ आपके बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हैं, समय पे काम नहीं होते हैं। आप मेहनत तो कर रहे हैं लेकिन आपकी मेहनत रंग नहीं ला पाती है। आप बीमार रहने लगते हैं, आपको हर जगह से बड़ी ही नेगेटिविटी महसूस होती है, कहीं से कोई खुशखबरी नहीं आ रही है। पैसा कमा रहे हैं लेकिन घर में पैसा टिकता ही नहीं है, पैसा आने से पहले पैसा जाने का कोई रास्ता ढूंढ लेता है। तो ऐसे में क्या इसके पीछे कोई टोने टाटके या फिर यूं कहें कोई काला जादू, जिसे आप आम भाषा में कह सकते हैं ब्लैक मैजिक, क्या ये कारण है? क्या आपको ऐसा महसूस होता है कि हम पे किसी ने नज़र कर रखा है, क्या हमें किसी की नज़र लगी? क्योंकि कहते हैं कि नज़र में इतनी ताकत होती है कि खिले हुए फूल को भी मुरझा देती है। तो इसी को लेकर आज हम चर्चा करेंगे मयंक जी से।
जी।
मयंक जी से जानेंगे कि आखिरकार ये काला जादू, ये जो टोटके टाटके होते हैं, ये कितने ज़्यादा असरदार होते हैं, इनकी जो नेगेटिव एनर्जी होती है वो किस तरह से एक आम आदमी के खुशहाल जीवन को तबाह भी कर सकती है और किस प्रकार से क्या-क्या इसके लक्षण आम जीवन में देखे जा सकते हैं और इनसे किस प्रकार से मुक्ति पाई जा सकती है, क्या उपाय किए जा सकते हैं खुद को इन नेगेटिविटी चीज़ों से बचा कर रखने के लिए। तो मैं ये सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, आपको क्या लगता है?
जी।
मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि ब्लैक मैजिक, टोने टाटके, सब जो चीज़ें हैं, क्या ये एग्जिस्ट करते हैं हमारी लाइफ में?
देखिए, अगर आप देखेंगे हमारे जीवन में जैसे इंसान है तो इस तरह से ये योनि भी है, प्रेत योनि भी होती हैं या इस तरह की जाति भी होती है जो कहीं ना कहीं उनका अस्तित्व है।
हम्म। जी।
अगर आप पढ़ेंगे किताबों में तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। और जो लोग ये सब चीज़ करते हैं, तंत्र मंत्र या, या जो इस तरह के प्रयोग करते हैं, उनको ये सब चीज़ें दिखती भी हैं।
हम्म।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर हमारे ऊपर कुंडली में खराब ग्रहों का प्रभाव ज़्यादा है, यानी कि अगर आपकी कुंडली में शनि राहु की युति है, ध्यान से सुनिए, आप अपनी कुंडली देख लीजिए चाहे तो ये आपको 100 परसेंट रिज़ल्ट मिलेगा जो मैं बोलने जा रहा हूँ अब। अगर आपकी कुंडली में शनि राहु, शनि मंगल, शनि केतु की युति है, या चंद्रमा राहु, चंद्रमा केतु की युति है, शनि चंद्रमा का विष योग है, या शनि मंगल राहु अष्टम भाव में है, छठे भाव में है और द्वादश भाव में है, और ये बुरी तरह पीड़ित हैं, इनके सूर्य शनि राहु एक साथ बैठ गए हैं, या शनि केतु और सूर्य एक साथ बैठ गए हैं, तो समझ लीजिए कविता जी, ऐसे लोगों के ऊपर नजर इनको सबसे जल्दी लगती है, इनके ऊपर ब्लैक मैजिक का असर सबसे जल्दी होती है, नेगेटिव एनर्जी ऐसे व्यक्तियों के साथ उनके शरीर में रहती है, उनके घर कर जाती है, उनके घर से जाने का नाम नहीं लेती हैं।
जी। हम्म।
और ऐसे व्यक्तियों को या ऐसे बच्चों को हमने अक्सर देखा है कि बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं वो।
जी।
आपने देखा कि अक्सर होता है कि आप अपने बच्चों को लेके जाते हैं किसी के घर पे, या कुछ गेस्ट आपके घर पर आते हैं, आपने कोई बर्थडे फंक्शन किया या आप किसी पार्टी समारोह में गए और आप अपने बच्चों को बहुत सुंदर बना के लेके गए और एक आध दिन बाद ही वो बीमार पड़ जाता है, बुखार हो जाता है, रोने लगता है, चिल्लाने लगता है, रात को डर के उठ जाता है, उसको नींद नहीं आती है, चिड़चिड़ापन हो गया है, घबराहट हो रही है उसको, किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, तो हम कहते हैं कि या तो नज़र लग गई है।
हम्म। जी। हम्म।
अगर ये चीज़ें लंबे समय तक रहती हैं, अगर ये चीज़ें कविता जी दो महीने से ऊपर रह लें, तो कहीं ना कहीं तंत्र मंत्र, ब्लैक मैजिक या नकारात्मक शक्तियां जो हैं आपके ऊपर हावी हो चुकी हैं।
जी।
तो इसलिए इस तरह की चीज़ें अगर आपके घर में होंगी, चाहे आपके कुंडली में कितने ही शुभ योग चल रहे हों, चाहे आपका वास्तु घर का कितना ही अच्छा क्यों ना हो, इस टोने टोटके के चलते, ब्लैक मैजिक के चलते, नज़र के चलते आपकी हर चीज़ खराब रहेगी, पैसा घर में नहीं टिकेगा। सबसे पहले दिक्कत क्या होगी, घर में हर कोई व्यक्ति बीमार पड़ेगा, घर का मुखिया सदैव बीमार रहता है, घर की महिलाओं को शारीरिक कष्ट बहुत होता है, शारीरिक गिरावट, मानसिक तनाव होता है, और घर में अक्सर स्मेल आती है, नकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है।
जी। हम्म। हम्म।
जैसे ही आप घर आते हैं तो आपका वहां टिकने का मन नहीं करेगा, घर से बाहर जाते ही आपको अच्छा लगेगा।
जी।
घर में रह के घरेलू कलह होंगे, चाहे वो पति पत्नी में हो, पिता पुत्र में हो, भाई बहन में हो या माता पिता में हो, ये वाद विवाद चलता रहता है और ऐसे घरों में सुख शांति नहीं रहती है।
जी।
तो मतलब तमाम तरह की परेशानियां रहती हैं। और अगर ये केसेस कई साल से पुराने हो जाए, सपोज आपके घर में समस्या दो तीन साल से चल रही है, तो फिर इनका निवारण करवाना बहुत ज़रूरी है। इसकी गृह शांति, पूजा पाठ, दान दक्षिणा कराना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा तो इस तरह की दिक्कतें ठीक नहीं होती है। मेरे पास कविता जी ऐसे ऐसे लोग आते हैं या मैं ऐसे कंसल्टेशन लेते हैं, इनकी कुंडली में बहुत शुभ योग की दशा चल रही है, घर का वास्तु देखा वो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इन चीज़ों के चलते उनके जीवन में जो है उथल पुथल मच गई, ना पैसा टिका, नौकरी भी चली गई, स्वास्थ्य हानि हुई, बीमारी पर पैसा लग गया, बच्चे भी स्वस्थ नहीं रहते हैं, तो तमाम तरह की परेशानियां जो हैं नेगेटिव एनर्जी के चलते, नज़र के चलते हमें अपनी लाइफ में देखनी पड़ती है या झेलनी पड़ती है।
हम्म।
लोगों को पता ही नहीं होता आखिर उनके साथ हो क्या रहा है, क्योंकि हर कोई बताने वाला भी नहीं है कि इस तरह की चीज़ें आपके साथ हो रही हैं।
जी।
तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि एक्चुअल क्या प्रॉब्लम है। आप क्या करेंगे, अपनी कुंडली दिखाएँगे, घर का वास्तु दिखवा लेंगे, उसके बावजूद भी सॉल्यूशन नहीं मिलता तो व्यक्ति फिर फ्रस्ट्रेट हो जाता है।
चलिए मयंक जी, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, अगर कोई जातक उसको इस बात की शिकायत है कि उसको डर लगता है और सबसे बड़ी बात है उसे नींद नहीं आती है, रात को उठ जाता है अचानक से और नींद भी अधूरी रहती है, डर भी लगता है और बुरे-बुरे स्वप्न आते हैं, और अगर इसके पीछे कोई तंत्र मंत्र या कोई जादू टोटका है तो इसका क्या कोई तोड़ है?
जी। जी। देखिए, इसका तोड़ टेम्परेरी तो आप अपने घर पे कर सकते हैं कि नियमित रूप से सुबह और शाम को कपूर जलाएँ।
हम्म। हम्म।
कोशिश करें कि मध्य रात्रि के बाद, यानी कि हम देखिए 10 बजे के बाद घर से बाहर निकलने से बचें। अगर मजबूरी हो तो ही जाएँ, अगर जाना भी है तो मीठा खा के मत जाइए। तुरंत सेंट, इत्र, परफ्यूम लगा के घर से जो लोग बाहर निकलते हैं उनके साथ ये शक्तियां तुरंत जुड़ जाती हैं।
जी।
क्योंकि रात को 9 बजे के बाद कविता जी और सुबह 3 बजे तक नकारात्मक शक्तियां जो है हमारे घर के आसपास घूमती रहती हैं और अगर आपका समय खराब हुआ तो आप उनकी जद में आ जाते हैं।
जी।
तो अगर रात को आप 9-10 बजे के बाद बाहर घूमने के शौकीन हैं तो घूमिए, लेकिन एक तो मीठी चीज़ खा के घर से बाहर मत निकलिए।
हम्म।
अगर मीठा खा भी लिया है तो 10 मिनट रुक के कुछ नमकीन का स्वाद लेके घर से बाहर निकले। बड़े बुजुर्ग भी कहते थे कि बेटा घर से मीठा खा के मत निकलो, इत्र परफ्यूम लगा के मत निकलो।
हम्म। जी। हम्म।
तो इसलिए जब भी आप रात को मध्य रात्रि के बाद घर से बाहर जा रहे हैं तो इसी का ध्यान रखें। आप किसी शादी से कहीं बाहर से लौट रहे हैं तो भी आते समय आइसक्रीम, मिठाई, पान इत्यादि का सेवन मत करके चलिए, तो भी आपके ऊपर नकारात्मक ऊर्जा का असर हो सकता है।
बिल्कुल।
अगर इस तरह की परेशानी हो रही है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, उसका उपाय, पूजा पाठ, निदान भी बताएंगे। घर पर कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं। नियमित रूप से सुबह शाम पे कपूर जलाएं और अगर बच्चे को कोई दिक्कत हो रही है तो उसकी नज़र उतार दें और उसके तकिए के नीचे चाकू रख दें और आधा नींबू काट के रख दें कपड़े के अंदर, काले रंग के कपड़े में, तो उसको इस तरह की समस्याओं से काफ़ी हद तक राहत मिल जाएगी।
जी। चलिए, तो ये थे मिस्टर Mayank Sharma जी, जिनसे मैंने जाना कि किस प्रकार से जो ये टोने टाट के जो ब्लैक मैजिक होते हैं इनका किस तरह का प्रभाव हमें हमारे जीवन में देखने को मिलता है और इसके किस तरह से इसका निवारण भी हमारे ज्योतिष शास्त्रों में है।
जी।
और अगर आप भी देखिए इन तमाम चीज़ों से अगर आप गुजर रहे हैं तो मेरा तो बस आपको यही सुझाव रहेगा कि स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर के ज़रिए आप Mayank Sharma जी से पर्सनली मिलिए, अपनी कुंडली दिखाइए, अपनी प्रॉब्लम शेयर कीजिए और उम्मीद है कि आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो सके। मयंक जी।
कई बार ये भी होता है कविता जी, हमने ऐसे बहुत से घर देखे हैं जहाँ नेगेटिव एनर्जी तो नहीं थी, लेकिन पारिवारिक सभी सदस्यों को नज़र लग गई थी और महावास्तु दोष घर में था, जिसके चलते उनके घर में बहुत बड़ी परेशानियां आ गई थी।
हम्म। हम्म। जी।
तो आप वास्तु विजिट भी करा के ये भी दिखवा सकते हैं अपनी ज़मीन का। अगर आप घर बनाने जा रहे हैं तो ज़रूर वास्तु विजिट कराएं।
हम्म।
और अगर आपका घर ऑलरेडी है तो उसका भी विजिट करा के उसमें कुछ संशोधन करके सामान का स्थान परिवर्तन करके आप अपने घर के वास्तु को बेहतर कर सकते हैं। और अपने घर पे हमेशा आप नजर दोष कवच या वास्तु दोष नाशक यंत्र स्थापित करें, नवग्रह यंत्र रखें जिससे कि पॉजिटिविटी बनी रहे।
हम्म। बिल्कुल, चलिए इसी के साथ मुझे Mayank Sharma जी को दोनों को दीजिए इजाजत। नमस्कार।